नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों, आप सभी का स्वागत है बीटीएच ब्रदर प्लेटफॉर्म में। राष्ट्रीय में शिक्षा, this is Aamir Nazir from BTH brother. वाले हैं जो बिहार यूनिवर्सिटी की तरफ से मॉडल पेपर जारी किया गया है, उसका हिस्ट्री ऑनर्स का पेपर टू का टोटल सौ क्वेश्चन दिया है। इसमें पचास क्वेश्चन का वीडियो पूरा हो चुका है। दो वीडियो में इसके डिस्क्रिप्शन में जाकर जरूर देखिएगा। इससे आगे अकाउंट से शुरू करेंगे और सौ तक आज का यह लास्ट वीडियो होगा। तो अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे आपको समय समय पर वीडियो मिलती रहेगी। लाइक, कमेंट और शेयर जरूर करें। रेगुलर वीडियो आप लोगों को देखते होंगे नहीं मिल रहा होगा, क्योंकि मेरा एग्ज़ाम चल रहा था और एग्ज़ाम देने के बाद आए तो तबीयत भी ख़राब हो गया था, इसीलिए रेगुलर वीडियो नहीं मिल रहा था। आज से रेगुलर वीडियो मिलेगा। इसके बाद दो वीडियो डालेंगे, तीन बजे और सात बजे शाम को डाला जाएगा वीडियो। कल से सात बजे सुबह और शाम को तीन बजे, तीन से चार के बीच में, और एक शाम को सात बजे डाला जाएगा वीडियो। तो चलिए बिना देर किए हुए शुरू करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन है, सोलह सौ इक्यावन करा है, सोलह सौ ईस्वी में डैश ने ब्रिटिश मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन चार्टर के ईस्ट इंडियन कंपनी को पूर्वी देशों के साथ व्यापार करने का एकाधिकार दिया, जिसके फलस्वरूप भारत में औपनिवेशिक शासन की स्थापना की। तो किसने दी थी? महारानी एलिजाबेथ, बी सम्राट जेम्स प्रथम, या सी हेनरी अष्टम, या डी महारानी मैरी प्रथम। तो किसने दिया था? इक्यावन का करेक्ट आंसर होगा ए महारानी एलिजाबेथ ने। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन फिर आगे बढ़ते हैं। बावन क्वेश्चन कह रहा है, सोलह सौ पंद्रह में सम्राट जेम्स प्रथम ने डैश के दरबार में सर थॉमस रो को राजदूत बनाकर भेजा। किसके दरबार में भेजा थे? जहांगीर के दरबार में, औरंगजेब के, बाबर के या हुमायूं के? तो किनके दरबार में भेजे थे सम्राट जेम्स प्रथम ने? बावन का करेक्ट आंसर होगा ए जहांगीर के दरबार में भेजे थे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन फिर आगे बढ़ते हैं। तिरपन कह रहा है, सार्वभौमिक गुरुत्वाकर्षण के सिद्धांत को किसने विकसित किया? Sir Isaac Newton, Edmund Spenser, Marlowe, John Dryden. तो किसने किया था गुरुत्वाकर्षण का सिद्धांत? इसका करेक्ट आंसर होगा ए सर आइजक न्यूटन किए थे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के आगे बढ़ते हैं। चौवन कह रहा है कि टपने प्रारंभिक सिद्धांत ने डैश को यूरोप का सबसे लोकप्रिय बुद्धिजीवी बना दिया।
यहाँ पर टपने नहीं होगा, किसने होगा? किसने प्रारंभिक सिद्धांतों ने डैश को यूरोप का सबसे लोकप्रिय बुद्धिजीवी बना दिया? किसको बनाया? ए न्यूटन को, या बी मार्लो, या सी जॉन ड्राइडेन, या डी जोनाथन स्विफ्ट। किसको बनाया था? चौवन का करेक्ट आंसर होगा ए न्यूटन को। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, पचपन क्वेश्चन कर रहा है, अधिकार याचिका को किसने हस्ताक्षरित किया था? तो किसने हस्ताक्षरित किया था? ए चार्ल्स प्रथम, बी हेनरी प्रथम, सी जेम्स प्रथम या डी जेम्स द्वितीय। तो किसने कहा था? पचपन का करेक्ट आंसर होगा ए चार्ल्स प्रथम ने किया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन फिर आगे बढ़ते हैं। छप्पन कह रहा है, किस ब्रिटिश सम्राट ने एक्टिविटीन से विवाह किया था? तो किसने किया था? हेनरी द्वितीय, हेनरी चतुर्थ, हेनरी षष्ठ या हेनरी सप्तम। तो किसने किया था? छप्पन का करेक्ट आंसर होगा ए हेनरी द्वितीय ने किया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के आगे बढ़ते हैं। संतावन कह रहा है, किस एकमात्र ब्रिटिश प्रधानमंत्री की हत्या हुई थी? तो किसकी हत्या हुई थी? एक ब्रिटिश प्रधानमंत्री थे जिनके, जिनका हत्या हुई थी। कौन थे? A Spencer Perceval, George Cunningham या विलियम बिट इल्डर या रॉबर्ट ह्यूम। तो कौन थे वो? संतावन का करेक्ट आंसर होगा ए स्पेंसर पर्सवेल थे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की आगे बढ़ते हैं। अंठावन कह रहा है, किस ब्रिटिश सम्राट की शौचालय में मृत्यु हो गई थी? एलिजाबेथ प्रथम, जॉर्ज द्वितीय, एडवर्ड तृतीय या जॉर्ज तृतीय। तो किसकी मृत्यु हो गई थी? अंठावन का करेक्ट आंसर होगा बी जॉर्ज द्वितीय की मृत्यु हुई। कब हुआ था? 25 अक्टूबर 1760 में शौचालय में गिरकर मृत्यु हो गई थी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की आगे बढ़ते हैं। उनसठ कह रहा है, 1442 में आरंभ हुए इंग्लिश गृह युद्ध के समय किस सम्राट का शासन था? ए जॉर्ज द्वितीय, बी जेम्स प्रथम, सी चार्ल्स प्रथम या डी चार्ल्स द्वितीय। तो किसका शासन था? उनसठ का करेक्ट आंसर होगा सी चार्ल्स प्रथम का था। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। साठ कह रहा है, इंग्लैंड का गृह युद्ध मुख्यतः किसके बीच था? कैथोलिक और प्रोटेस्टेंट के बीच, उत्तर और दक्षिण के बीच, राजशाही और संसदशाही के बीच, अराजकतावादी और राजशाही समर्थक के बीच। तो किसके बीच था इंग्लैंड का गृह युद्ध? साठ का करेक्ट आंसर होगा सी राजशाही और संसदशाही के बीच था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की आगे बढ़ते हैं। इकसठ कह रहा है, इंग्लैंड का गृह युद्ध एक मिथ्या नाम है क्योंकि वहां कोई सीधा संघर्ष नहीं था, या बी इसमें फ्रेंच और डच शामिल थे, या सी इसमें स्कॉट और आयरिश शामिल थे, या डी अधिकांश संघर्ष समुद्र में हुए।
तो इकसठ का करेक्ट आंसर होगा सी, इसमें स्कॉट और आयरिश शामिल थे इसलिए हुआ था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। बासठ कह रहा है ओलिवर क्रॉमवेल की सत्ता का उदय किस पर आधारित था? सैन्य शक्ति पर, रोम के कैथोलिक पर, कूटनीति सफलता पर या सही समय पर सही निर्णय लेने पर? तो किस पर आधारित था? बासठ का करेक्ट आंसर होगा ए, सैन्य शक्ति पर आधारित था, क्योंकि ओलिवर क्रॉमवेल एक सेना का अधिकारी भी था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। तिरसठ कह रहा है ओलिवर क्रॉमवेल किस सामाजिक पृष्ठभूमि से आया था? नोबल समुदाय, कुलीन समुदाय, पेशेवर समुदाय या कृषक समुदाय? तो किस पृष्ठभूमि से आया था ओलिवर क्रॉमवेल? तिरसठ का करेक्ट आंसर होगा डी, कृषक समुदाय से आया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के आगे बढ़ते हैं। चौसठ कह रहा है किस इतिहासकार ने इंग्लैंड के गृह युद्ध को धर्म युद्ध बताया है? John Marlin, Barry Coward, Mark Kinsky या डी ट्रेविलियन? तो किसने बताया था? चौसठ का करेक्ट आंसर होगा ए, जॉन मार्लिन ने बताए थे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है पैंसठ कह रहा है किस वर्ष में चार्ल्स प्रथम को फांसी दी गई थी? सोलह सौ सैंतालीस, सोलह सौ अड़तालीस, सोलह सौ उनचास या सोलह सौ पचास? तो कब चार्ल्स प्रथम को फांसी दी गई थी? पैंसठ का करेक्ट आंसर होगा सी, सोलह सौ उनचास में चार्ल्स प्रथम को फांसी दे दी गई थी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन फिर आगे बढ़ते हैं। छाछठ कह रहा है चार्ल्स प्रथम ने कितने वर्षों तक बिना संसद शासन किया था? सोलह वर्ष, चौदह वर्ष, ग्यारह वर्ष या दस वर्ष? तो कितने वर्षों तक किया था संसद प्रशासन चार्ल्स प्रथम ने? छाछठ का करेक्ट आंसर होगा सी, ग्यारह वर्षों तक किया था। वहां के संसद को भंग कर दिया था और ग्यारह वर्षों तक शासन किया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। सड़सठ कह रहा है चार्ल्स डिकेंस की ऐतिहासिक रचना बर्नबी रिट्स किस ऐतिहासिक घटना पर आधारित है? 1780 का गार्डन दंगा, सत्रह सौ उनहत्तर का स्पिटलफील्ड दंगा या सी 1760 का सैचवेरल दंगा या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो किस पर आधारित है? सड़सठ का करेक्ट आंसर होगा ये 1780 का गार्डन दंगा से आधारित है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की आगे बढ़ते हैं। अड़सठ कह रहा है किस देश में क्रॉमवेल का छवि खूंखार के रूप में थी? इंग्लैंड में, स्कॉटलैंड में, आयरलैंड में या नीदरलैंड में? तो कहाँ थी? अड़सठ का करेक्ट आंसर होगा ए, इंग्लैंड में थी। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। उनहत्तर कह रहा है जॉर्ज तृतीय कब इंग्लैंड का राजा बना था? सोलह सौ तीन, सत्रह सौ एक, सत्रह सौ चालीस या सत्रह सौ साठ में। तो कब बना था? उनहत्तर का करेक्ट आंसर होगा डी, सत्रह सौ साठ में बना था। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। सत्तर कह रहा है जॉर्ज तृतीय किस खानदान से संबंधित था? लैकोएस्टेरियन, हैनोवेरियन, ट्यूडर या डी स्टुअर्ट। तो किस खानदान से संबंधित था जॉर्ज तृतीय? सत्तर का करेक्ट आंसर होगा बी, हैनोवेरियन खानदान से संबंधित था। इसमें टोटल सौ क्वेश्चन है, आज इसमें पूरा सौ क्वेश्चन देखेंगे। इससे पहले दो वीडियो बन चुका है, जाकर डिस्क्रिप्शन में जरूर देखिएगा। तो चलिए इकहत्तर कर रहा है किसने जॉर्ज तृतीय को सारा लेकोन लेनोक्स और मैरी चेरियट से रिश्ता खत्म करने के लिए रा, राजी किया? George Grenville, Charles Combes, William Pitt बड़ा या जॉन स्टुअर्ट। तो किसने किया था? इकहत्तर का करेक्ट आंसर होगा सी, विलियम बीट पिट बड़ा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। जॉर्ज तृतीय को कितने संतान थी? ग्यारह संतान, चौदह संतान, पंद्रह संतान या सत्रह संतान। तो कितने संतान थी? बहत्तर का करेक्ट आंसर होगा सी, पंद्रह संतान थी। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। तिहत्तर का रहा है जॉर्ज तृतीय के शासनकाल में कौन सी क्रांति हुई थी? फ्रांस की क्रांति, रूस की क्रांति, क्यूबा की क्रांति या चीन की क्रांति? कौन सी क्रांति हुई थी? तिहत्तर का करेक्ट आंसर होगा ए, फ्रांस और फ्रांस की क्रांति। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। चौहत्तर कह रहा है सत्रह सौ अड़सठ में जॉर्ज तृतीय ने किस अकादमी की स्थापना की? Academy of motion picture science and arts का, रॉयल एकेडमी ऑफ आर्ट्स का या साइंस एकेडमी का या डी म्यूजिक एकेडमी का। तो किस अकादमी की स्थापना की थी जॉर्ज तृतीय ने सत्रह सौ अड़सठ में? चौहत्तर का करेक्ट आंसर होगा B, royal academy of arts का। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। पचहत्तर कह रहा है रोमन कैथोलिक के लिए कौन पूर्ण नागरिक अधिकार चाहता था और किसे जॉर्ज तृतीय के द्वारा 1801 में इस्तीफा देने के लिए मजबूर किया गया? लॉर्ड नॉर्थ को, लॉर्ड नॉर्थ को या B William Pitt the younger या सी लॉर्ड मेलबोर्न को या डी बेंजामिन डिजरैली को। तो किसको किया गया था? पचहत्तर का करेक्ट आंसर होगा B, William Pitt the Younger को। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। छिहत्तर का है, जॉर्ज तृतीय के आग्रह पर किस अधिनियम को पारित किया गया? नमक अधिनियम, शाही विवाह अधिनियम, स्टाम्प अधिनियम या डी मुक्ति अधिनियम। तो किस अधिनियम को पारित किया गया था? छिहत्तर का करेक्ट आंसर होगा बी, शाही विवाह अधिनियम को पारित किया गया था। किसने किया था? जॉर्ज तृतीय ने किया था। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। सतहत्तर का रहा, चार जुलाई सत्रह सौ छिहत्तर को कौन महत्वपूर्ण घटना घटी? वाटरलू का युद्ध, ट्रेंगलर का युद्ध, अमेरिका के स्वतंत्रता की घोषणा या डी दक्षिण ध्रुव पर ब्रिटिशों की पहुंच। तो क्या घटित हुई थी? सतहत्तर का करेक्ट आंसर होगा सी, अमेरिका के स्वतंत्रता की घोषणा। कब हुई थी? चार जुलाई सत्रह सौ छिहत्तर को। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अठहत्तर का रहा है, अठारह सौ एक में जॉर्ज तृतीय को कौन सी उपाधि दी गई थी? फ्रांस का सम्राट, बैरन ऑफ स्नोडॉन, सी मार्क्सेज और एली या डी अर्ल ऑफ चेस्टर। तो किसकी उपाधि दी गई थी 1801 में जॉर्ज तृतीय को? अठहत्तर का करेक्ट आंसर होगा ए, फ्रांस का सम्राट कहा गया था। किसे कहा गया था? जॉर्ज तृतीय को। कब कहा गया था? 1801 में उपाधि मिली थी। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। उनासी कह रहा है, महारानी विक्टोरिया किसकी उत्तराधिकारी थी? विलियम चतुर्थ की, एडवर्ड सप्तम की, जॉर्ज चतुर्थ की या जॉर्ज तृतीय की। तो किस किसकी उत्तराधिकारी थी? उनासी का करेक्ट आंसर होगा ए, विलियम चतुर्थ की उत्तराधिकारी थी। कौन थी? महारानी विक्टोरिया थी। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अस्सी का रहा है, महारानी विक्टोरिया की स्वर्ण जयंती कब मनाई जाती है? अठारह सौ सतासी में, अठारह सौ सैंतीस, अठारह सौ बासठ या सोलह सौ एक में। कब मनाई गई थी महारानी विक्टोरिया की स्वर्ण जयंती? अस्सी का करेक्ट आंसर होगा ए, अठारह सौ सतासी में मनाया गया था। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। इक्यासी का रहा है, महारानी विक्टोरिया कब भारत की समाज समाज्ञी बनी थी? तो कब बनी थी? अठारह सौ छिहत्तर, अठारह सौ सत्तावन, अठारह सौ सैंतीस या अठारह सौ सतासी में। तो कब बनी थी? इक्यासी का करेक्ट आंसर होगा डी, अठारह सौ सतासी में। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। बिरासी का ऑक्सफोर्ड आंदोलन मूलतः एक डैश था, धार्मिक आंदोलन था, शैक्षणिक आंदोलन था, सामाजिक आंदोलन था या आर्थिक आंदोलन था। तो कौन सा आंदोलन था? ऑक्सफोर्ड आंदोलन। बेरासी का करेक्ट आंसर होगा ए, यह एक धार्मिक आंदोलन था। चलिए अगला क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। तिरासी कह रहा है ऑक्सफोर्ड आंदोलन डैश द्वारा आरंभ किया गया था। ऑक्सफोर्ड विश्वविद्यालय के विद्वानों द्वारा, ऑक्सफोर्ड के पादरियों द्वारा, ऑक्सफोर्ड के बुद्धिजीवी द्वारा या उपयुक्त में से कोई नहीं थी। किसके द्वारा आरंभ किया गया था ऑक्सफोर्ड आंदोलन? तिरासी का करेक्ट आंसर होगा ए, ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के विद्वानों द्वारा किया गया था। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। चौरासी कह रहा है चार्ल्स डिकेंस का कौन सा उपन्यास अधूरा रह गया था? ए जेडविन ड्रू या बी ओवर म्यूचुअल फ्रेंड्स या सी डॉम्बी एंड सन या कोई नहीं। तो कौन सा अधूरा रह गया था उपन्यास चार्ल्स डिकेंस का? चौरासी का करेक्ट आंसर होगा ए जेडविन ड्रूड। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। पचासी कह रहा है किसने लिखा है कि यदि ईश्वर नहीं है तो उसका आविष्कार अवश्य है? वाल्टेयर, रस्किन, रूसो या कोई नहीं। तो किसने लिखा था? पचासी का करेक्ट आंसर होगा ए वाल्टेयर ने लिखे थे। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। छियासी कह रहा है चार्ल्स डिकेंस के पात्र सामान्यतः डैश है, सपाट है, हास्य है, गोल मटोल है या कोई नहीं है। तो कैसा है? छियासी का करेक्ट आंसर होगा सी गोल मटोल है। चलिए अगला क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। सत्तासी कह रहा है चार्ल्स डिकेंस की कहानी a tale of two cities में जिन शहरों का जिक्र है वे हैं ए लंदन और पेरिस, बी रोम और पेरिस, सी एथेंस और पेरिस या डी बर्लिन और पेरिस। तो कौन है? सत्तासी का करेक्ट आंसर होगा ए लंदन और पेरिस के जिक्र है। चलिए अगला क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। अट्ठासी कर रहा है किस ब्रिटिश सम्राट ने महारानी विक्टोरिया की जगह ली थी? एलिजाबेथ द्वितीय या एडवर्ड षष्ठ या एडवर्ड सप्तम या जॉर्ज सप्तम। तो किसने लिया था? अट्ठासी का करेक्ट आंसर होगा सी एडवर्ड सप्तम ने लिया था। चलिए अगला क्वेश्चन नवासी नंबर कह रहा है डैश के युद्ध में रिचर्ड तृतीय को परास्त कर हेनरी सप्तम इंग्लैंड का राजा बना। तो किस किस युद्ध में? वाटरलू के युद्ध या लुडफोर्ड ब्रिज के युद्ध या हे, हेंगले मुर के युद्ध या बोसवर्थ के युद्ध। तो किस युद्ध में? नवासी का करेक्ट आंसर होगा डी बोसवर्थ के युद्ध में रिचर्ड तृतीय ने परास्त कर हेनरी सप्तम को इंग्लैंड का राजा बना था। चलिए अगला क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। नब्बे का रहा है ट्यूडर सम्राट हेनरी सप्तम की माता कौन थी? Elizabeth York, Margaret Bulford Beaufort या सी एलिजाबेथ वुडविल या डी इसाबेल नेवेल। तो कौन थी? नब्बे का करेक्ट आंसर होगा बी मार्गरेट वीफोर्ड थी। चलिए अगला क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। इक्यानवे कह रहा है, हेनरी अष्टम का बड़ा भाई जिसकी किशोरावस्था में ही मृत्यु हो गई थी का नाम क्या था? रिचर्ड, विलियम, आर्थर या स्टुअर्ट? तो क्या था? इक्यानवे का करेक्ट आंसर होगा सी आर्थर था। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। बानवे नंबर कह रहा है, हेनरी अष्टम के पहली शादी की विफलता की क्या वजह थी? कैथरीन कुरूप थी या बी कैथरीन विश्वासी नहीं थी या डी कैथरीन राजा को मारने का षड्यंत्र कर रही थी या डी कैथरीन खुद को सबसे श्रेष्ठ मानती थी? तो क्या वजह था? बानवे का करेक्ट आंसर होगा सी कैथरीन राजा को मारने का षड्यंत्र कर रही थी। चलिए अगला क्वेश्चन देख रहे हैं। तिरानवे कह रहा है, एलिजाबेथ प्रथम ने किससे विवाह किया था? स्वीडन के राजा एरिक चौदहवां के साथ या बी रॉबर्ट ड्यूहल के साथ या फ्रांसिस ड्यूडले के साथ या कोई नहीं? तो किसके साथ किया था? तिरानवे का करेक्ट आंसर होगा डी कोई नहीं। चलिए अगला क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। चौरानवे कह रहा है, क्लीवेस की एन ने किससे विवाह किया था? हेनरी अष्टम से, एडवर्ड षष्ठ से या सी हेनरी सप्तम से या एडवर्ड चतुर्थ से? किस, किससे किया था? चौरानवे का करेक्ट आंसर होगा ए हेनरी अष्टम से किया था। चलिए अगला क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। पंचानवे कह रहा है, वार ऑफ रोजेज के अधिक युद्धों के समय राजा कौन था? रिचर्ड तृतीय, हेनरी षष्ठ, हेनरी सप्तम या डी एडवर्ड चतुर्थ? तो कौन था? पंचानवे का करेक्ट आंसर होगा सी हेनरी सप्तम था। चलिए अगला क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। छियानवे कह रहा है, सोलह सौ तीन में एलिजाबेथ प्रथम की मृत्यु के बाद ट्यूडर राजवंश की समाप्ति हुई और स्कॉटलैंड का राजा जेम्स षष्ठ राजगद्दी पर बैठा। जेम्स प्रथम के नाम से इंग्लैंड का पहला स्टुअर्ट राजा बने इस सम्राट का एलिजाबेथ से क्या रिश्ता था? भतीजा, भाई, चचेरा भाई या कोई नहीं? तो कौन सा रिश्ता था? छियानवे का करेक्ट आंसर होगा सी चचेरा भाई का रिश्ता था। चलिए अगला क्वेश्चन की आगे बढ़ते हैं। संतानवे कह रहा है, अपने अंतिम वर्षों में जेम्स प्रथम को गंभीर स्वास्थ्य समस्या को ने घेर लिया। वह किस प्रकार की बीमारी से ग्रस्त था? सिफिलिस, स्क्रोफुला, पोर्फिरिया या लकवा रोग? किस रोग से ग्रसित था? संतानवे का करेक्ट आंसर होगा बी स्क्रोफुला रोग से ग्रसित था। चलिए अगला क्वेश्चन अंठानवे नंबर कह रहा है, 1640 के दशक में जब इंग्लैंड विद्रोह और गंभीर आर्थिक संकट से गुजर रहा था, सामाजिक न्याय के लिए किस समूह ने आवाज उठाई? प्यूरिटन्स, क्वेकर्स, पार्लियामेंटेरियंस या लेबरर्स? तो किस ने आवाज उठाई थी? अंठानवे का करेक्ट आंसर होगा सी पार्लियामेंटेरियंस ने आवाज उठाई थी। कब उठाई थी? 1640 में उठाई थी।
चलिए अगला क्वेश्चन की आगे बढ़ते हैं। आज का सेकंड लास्ट होगा। निन्यानवे का युद्ध में पराजित होने के बाद राजद्रोह के आरोप में 30 जनवरी चौदह सौ उनचास को चार्ल्स को कहाँ फांसी दी गई थी? लंदन टावर, व्हाइट हॉल, करिस्कुबुक का किला या कोई नहीं? तो कहाँ दिया गया था? निन्यानवे का करेक्ट आंसर होगा बी, व्हाइट हॉल के पास दिया गया था। चलिए आज का लास्ट क्वेश्चन है, चार्ल्स प्रथम को फांसी देने के बाद ब्रिटेन में ओलिवर क्रॉमवेल ने गणतंत्रात्मक सरकार स्थापित की। क्रॉमवेल की उपाधि क्या थी? लॉर्ड प्रोटेक्टर की, बी राष्ट्रपति की, या सी प्रधानमंत्री की, या डी सम्राट की? तो कौन क्या उपाधि थी? सौ का करेक्ट आंसर होगा ए, लॉर्ड प्रोटेक्टर की। तो HISTORY Honours paper 2 का आज यह लास्ट वीडियो था जिसमें सौ क्वेश्चन था, पूरा सौ क्वेश्चन हो गया। इस, इसके बाद पेपर वन का पूरा किया जाएगा। तो अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे आपको समय समय पर वीडियो मिलती रहेगी। लाइक, कमेंट और शेयर जरूर करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।